100% free traffic answers निकलवाने के लिए आप इन 4 steps के यूज कर सकते हैं दोस्तो आज के method के उपर work करने के लिए सबसे पहले आपको एक affiliate प्रड़ को choose करने के लिए हम किसी भी affiliate नटर के यूज कर सकते हैं जैसे कि आपके लिए bank हुआ, jvzoo हुआ, warrior plus हुआ, amazon.com हुआ तो आपको एक affiliate नटर के ऊपर अपना account create करने के लिए जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर example लेने वाले दिशो 24 का तो हमने दिशो 24 के ऊपर अपना account create कर लिया हैं और इसकी market place को open कर लिए अब आपके सामने बहुत सारे affiliate products आ जाएगे आपको यहाँ से एक affiliate product को choose कर लिए जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर example लेने वाले हैं spirituality की नीच का तो उसके coding हम अपना affiliate product choose करेंगे तो spirituality की नीच को find category आपको यहाँ पराना है और यहाँ पर आपको option मिलता है product categories का और इसके नीचे आपको option मिलता है initial products का तो आपको इसको पक्लिक कर देना है जैसे आप इसको पक्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सरी category ही सजाएंगी अब आपको यहाँ पर spirituality की category को find करना है तो simply आपको bottom पे आना है और यहाँ पर आपको spirituality का option दिखाई देगा तो simply आपको इसको पक्लिक करेंगे जैसे आप इसको पक्लिक करेंगे तो आपके सामने 28 प्रड़क्स हैंगे जिनको आप प्रमोट कर सकते हैं अब आपको यहां से एक प्रड़क को चूज करना जैसे कि इस वीडियो में हम यहां पर इस प्रड़क का एक्जामपल लेने वाले हैं तो प्रड़क का नाम क्या है? Call of Destiny बेसिकल एक डिजिटल एबुक है जिसको गर हम प्रमोट करते हैं तो हमें यहां बस 75 परसंता का कमिशन ले जाता है मालो मैं आपर दिन की एक सेल भी निकलवा लेता हूँ तो इसली में आपर प्रड़क के 11 डॉलर तक को आर्न कर सकते हैं अगर मैंने दिन की 10 सेल निकलवा ले तो इसली में आपर प्रड़क के 100 डॉलर तक को आर्न कर सकते हैं तो simply हम यहाँ पर इस प्रिड़ को promote करने वाले हैं और दोस्तों आप इस प्रिड़क एक आट conversion को भी देख सकते हैं जो कि around 12% है बहुत ही bad in product है अगर आप इसको promote करोगे तो definitely आप यहाँ से अपनी sales को निकलवाब पाओगे और दोस्तों जैसे कि मैं आपको अपनी हर वीडियो कंदर recommend करता हूँ जब भी आप किसी भी product को promote करें तो promote करने से पहले आपको उस product के sales page and effort support page को जरूर share करना चीए ताकि आपको idea लग जाए कि product किसके बारे में है और कैसे आपको उसको promote करना और sales page के माध्यम से आपको idea लग जाता है और support page के माध्यम से आपको resource मिल जाते है जिनका use करकर आप अपनी strategy बना सकते है तो पहले आपको sales page and support page को चेक करना है उसी के बादी आपको अपने product को promote करना और promote करने के लिए आपको यहापराना है और यहाँ पर आपको option मिलता है copy promo link का तो आपको इसको पकलिक करना है और यहाँ से आपको अपने effort link को copy करना है प्रिड़क चूज करने के बाद next step में हम अपने product के लिए ideas find करेंगे ताकि उसी के coding हम अपना content create कर सकें तो ideas find करने के लिए हम यहाँ पर use करने वाल है chat GPT का तो simply आपको chat GPT को पराना है इसके उपर अपना account create करने के बाद आपको इसके home page को पराना है यहाँ पर आपको prompt type करना है जैसे कि मैंने यहाँ पर type किया है तो इसने मुझे यहाँ पर 5 idea देती है अब आपको यहाँ पर सभी ideas को इत्हार से देखना है और इस idea के लिए आपको brief content create करना है जैसे कि मैं यहाँ पर इस idea के लिए brief content बनाना चाहता हूं तो idea क्या है journey through the chakras तो इसके लिए मुझे brief content create करना है तो content create लिए आपको यहाँ पराना है यहां पर आपको prompt type कर देना, जैसे कि मैंने यहां पर prompt type किया है, please brief create crucial for और यहां पर मैंने अपना keyword copy and paste कर दिया है, तो इसने मुझे यहां पर brief content बना कर देती है, अब इसी content का according मैं अपने pins create करूँगा, means मैं अपने images create करूँगा, तो pins create करने के लिए हम यहां पर use करने वाले हैं Canva, तो simply आपको Canva के उपर आना है, Canva के उपर अपना account create करेंगे, account create करने के बाद आपको इसके homepage को उपर आना है, and search में आपको type कर देना है Pinterest pin, जैसी आप यहां पर type करेंगे Pinterest pin, तो आपके सामने बहुत सारे option हैंगे, यहां से आपको Pinterest pin इसको choose करेंगे, जैसा आप इसको पकलिक करेंगे तो आपके सामने new page आएगा, and यहां पर आपको बहुत सारे templates मिलेंगे, जिनका use करकर आप अपनी pin create कर सकते, तो मैं यहां पर scratch से अपनी pin create करना चाहता हूँ, तो simply मैं यहां पर आऊँगा, create a blank Pinterest pin इसको पकलिक करेंगे, जैसा हम इसको पकलिक करेंगे, तो हमारे सामने new page आएगा, अब यहीं पर हम अपनी pin create करने वाले हैं, तो pin create करने के लिए पहले हमें यहां पर image की अवशक्ता होगी, उससे पहले हमें यहां पर background की अवशक्ता होगी, तो simply आपको यहां पराना है, यहां से आपको एक background को choose करना है, जैसे कि मैं यहां पर yellow background चूज कर लेता हूँ, और सारे मैं अपनी pin's के background यलो रखने वाला हूँ, ताकि मेरी pin's की एक brief theme बन सेके, सभी pin's के लिए आपको एक ही background को choose करना है, ताकि आप अपनी pin's की एक theme बना सके, तो background चूज करने के बाद हम अपनी pin के अंदर images का use करेंगे, तो images को use करने के लिए हम यहाँ पर आएंगे, elements इसको उपकलिक करेंगे, अब search में हम type कर देंगे chakras, तो यहाँ पर मैं type कर दूँगा chakra, अब आपको यहाँ पर graphics के option मिलेंगे, तो simply आपको आपर आना है, see all इसको उपकलिक कर देंगे, अब आपको यहाँ से एक graphic को choose कर लेना है, जैसे example तोर पर मैं यहाँ पर इस graphic को choose कर लेता हूँ, तो मैं इसको उपकलिक करता हूँ, अब मैं इसको यहाँ पर adjust करता हूँगा, तो इस प्रकास से मैंने इसको यहाँ पर adjust कर दिया है, ओके, now again आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको अपनी पिन के लिए टैटल चूस करना है, जैसे कि मुझे आपर टैटल मिल रहा है, तो यहाँ से मैं इसको copy कर लूँगा, again मैं यहाँ पर आऊँगा, text इसको पकलिक करूँगा, and यहाँ पर मैं आपने टैटल को copy and paste करते dip, अब मैं इसको customize करने वाला हूँ, तो पैले मैं इसको थोड़ा साथ degrees कर देता हूँ, ताकि यहाँ पर यह जाए, and मैं इसको customize करूँगा, तो पहले मैं इसका font change करने वाला हूँ तो इसको मैं copy कर लूँगा यहाँ पर आऊंगा यहाँ से मैं font choose कर लूँगा size मैं इसका 72 रखने वाला हूँ color मैं इसको रख लेता हूँ yellow ओके yellow क्यों रखाना मैं और इसको आपको बाद बता हूँगा तौशस को मैं आपपर अच्छे से सेट कर दीजिए नाओ अब मुझे यहाँ पर अपना content add करना है, तो content add करने के लिए अगेन मैं यहाँ पर जाऊंगा और यहां से मैं अपना content कोपी कर लिएँ तो यहां से मैंने अपना description कोपी कर लिया है कोपी करने के बाद अगेन आपको यहां पर आना है एड़ एडिंग इसको पकलिक करना है और यहां से आपको अपने डिस्क्रिप्शन को एड कर देना है साइज मैं इसका गहटा दूँआ भी तो कछ यहां पर इसको भी अलाइन कर दिया है इस के अब परकास चैसे आपने कर दो लेडा है को के इसको थोड़ जेढ कर लेता हूं ऑ जön कर दे कर N नाव मुझे इसको पर ग्रीडियंट को एड़ करना है, ताकि मेरी बिन यहापर पर प्रोफिशनल लगे, तो मैं elements इसको पर जाऊँगा, यहाँ पर मैं टाइप कर दूँगा, gradient, then enter इसको पर कलिक कर दूँगा, graphics इसको पर कलिक करूँगा, यहाँ से मैं gradient को चूज कर दूँ इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से adjust कर दूँगा, तो यहाँ पर मैं इसको पूरा का पूरा adjust कर दूँगा, और यहाँ पर आप दे सकते हैं, कि हमने यहाँ पर अपने colors yellow and white यूज किये थे, जो पहले visual नहीं थे, पर जैसे मैंने यहाँ पर gradient के यूज किया है, तो मेरी color यह अब मुझे यहाँ पर अपना call to action add करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर अपना call to action add करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर आउँगा, text इसको उपकलिक करूँगा, add adding इसको पकलिक कर दूँगा, यहाँ पर मैं text add कर दूँगा, जैसे कि मैं यहाँ पर text add कर देता हूँ, click the link on right, इस प्रकार से मैं यहां पर text add कर देता हूं ताकि बंदा इस पर इनके उपक्लिक करेगा तो सीधा ही हमारे landing page को बचला जाएगा तो यहां पर देता हूं click the link on white इस तरीके से मैंने यहां पर अपना call to action add कर दिया है लगा मैं से size decrease कर देता हूं जिससे size में यहां अपर 45 रख लेता हूं इसका क्लर मैं यहां पर लेता हूं black इसको बना लेता हूं black background क्लर मैं यलो तो इस प्रकार से मैंने क्या कर दिया है यहां पर एक शिंपल सी पिन create कर लिए तो इसी तरी के साब का करना यहां पर अपनी pins बनाना है तो जितने भी आपको यहां पर ideas मिल रहे हैं सभी के according आपको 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 pin बनाने जैसे कि हमारे आप स्लाइड नमर 2 का idea मिल रहा है इसे परकास से आपको यहां पर अपनी pin बनाना है जैसे कि मैंने यहां पर पाँच pin बनाली है उसके बाद आपको यहां पराना है 6 pin create करने उसके बाद आपको यहां पराना है share इसको पकलिक करना है download इसको पकलिक करना है file tap के अंदर आपको png को select करना है download इसको पकलिक करना है और आपको 5 pin यहां पर download हो जाएगे next step में हम अपने predict के लिए landing page create करने वाले तो landing page create करने के लिए हम यहां पर use करने वाले Google साइट का तो simply आपको Google साइट को पराना है इसके ऊपर अपने account create करने अगर आपको landing page बनाना आता है तो बहुत ही अच्छी बात है नहीं तो हम यहां पर chat GPT के माधिम से यह landing page बनाने वाले तो simply आपको chat GPT को पराना है इसके अब आपको यहाँ पर प्रॉम्ट टाइप करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर प्रॉम्ट टाइप किया है, प्लीज में के लेंडिंग पेज़ फोर, स्पूरिच्विल्टी नीच, वेड़क नेमी स्कॉल ओफ डेस्टिनी, तो इसने हमें यहाँ पर एक लेंडिंग पेज बना करते हैं, ओली हमें इसको Google साइट के उपर पर copy and paste करते हैं, तो मैं इन पार्ट को हैंपर delete कर दूँगा तो इसको मैं आपर delete कर देता हूँ text books इसको पर click करता हूँ यहाँ पर मैं अपने title वाले पार्ट को copy and paste कर देता हूँ अब आपको इसको customize करना है जैसे के मालो मैं इसको customize करना चाहता हूँ तो इसको मैं copy कर लूँगा, title इसको choose कर लूँगा, font मैं इसका जोर्जिया रख लूँगा, इसका size मैं आप रख लूँगा 36, इसको मैं bold कर दूँगा, color मैं इसका red रखने वाला हूँ, और इसको मैं middle मैं set कर दूँगा, अब मैं इसके spot को be customize करना चाहता हूँ, तो इसको मैं copy कर लूँगा, इसको मैं आप रख लूँगा heading, इसको मैं रख लूँगा Georgia, size इसका मैं आप रख लेंगे 24, इसको हम bold कर देंगे, color इसका मैं आप रख लेंगे black, and इसको मैं middle मैं set कर देंगे, तो इस परकास से मैं यहां यहां पर आएंगे, यहां से हम स्पार्ट को कोपी कर लेंगे, यहां से लेकर यहां तक मैं स्पार्ट को कोपी कर लेता हूं, यहां पर आता हूं, टेक्ट बोक्स इसको क्लिक करता हूं, यहां पर मैं इसको कोपी और पेस्ट कर लेता हूं, अब हम इसको कस्टमाइज क उसी परकार से मैं यहां पर इस पार्ट को भी कस्टमाइज करूँगा, तो इसको मैं जोर चीर रख लेता हूँ, साइज इसका मैं यहां पर रखने वाला हूँ, 18, 14 ही बैस लगेगा, तो मैं 14 रख लेता हूँ, ठीक है, तो कलर मैं इसका रख लेता हूँ, इस परकार से मैंने यहां पर इस पार्ट को भी कस्टमाइज कर लिया, अब मुझे यहां पर एक इमेज आड़ करना है, तो मैंने कैनवा के मात्यम से, स्परिच्विल्टी के लिएक इमेज ग्रेट किया है, जिसको मैं यहां पर अप्लोड कर दूँगा, अगेन मैं यहां पर आँगा, इमेज इसको पकलिक करूँगा, अप्लोड इसको पकलिक करूँगा, यहां पर मैं अपनी इमेज को अप्लोड कर दूँगा, इसको मैं यहां पर मिडिल में सेट कर दूँगा, इस प्रकास से यहाँ पर मैंने अपनी image को भी add करती है ठीक है image add करने के बाद आपको यहाँ पर आना है again आपको text box इसको पकलिक करना है यहाँ से again आपको अपने content को copy कर लेना है जैसे कि मैं इसको copy कर लेता हूँ again मैं यहाँ पर आउगा copy and paste कर दूँगा इसको मैं customize कर दूँगा तो यहाँ पर मैं title choose कर लेता हूँ and यहाँ पर मैं choose कर लेता हूँ georgia size इसका मँथ रेंगे 24 इसका हम bold कर देंगे color इसका मैं यहाँ ग्रडर select कर लेते इसे परकासस इसका भी हम customize कर देंगे इसको मैं जोर्जिया चूस कर लेता हूँ ठीके साइज इसका हम 14 रख लेंगे and कलर हम रख लेंगे black इस प्रकास से मैंने यहाँ पर इस content को भी adjust कर दिया है means यहाँ पर मैंने इसको edit कर दिया है again हम यहाँ पर जाएंगे हम यहाँ से लेकर हम यहाँ तक पार्ट करने वाले है सभी पार्ट को मैं यहाँ से copy कर लेता हूँ again मैं यहाँ पर जाओँगा text box इसको पकली कर लूँगा and है आपर मैं इसको copy & paste कर दोगा सेमे स्थी तरीके से इसको भी हम पर कस्टमाइज करने वाले है तो पहले मैं इसको customize कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं heading choose कर लूँगा, इसको मैं choose कर लूँगा Georgia, size इसका हम 24 रख लेंगे, इसको हम bold कर देंगे, color इसका हम red रख लेंगे, ठीक है, इसको मैं adjust कर लेता हूँ, again heading choose कर लूँगा, यहाँ पर मैं रख लूँगा Georgia, size 24 रख लेंगे, इसको हम bold कर देंगे, color इसको हम रख लेंगे black, उसी प्रकास से आपको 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 अपने text को रख लेता हूं, जोर्जीया, size 14 रख लेंगे, और इसको हम कर देंगे black, ठीक है, तो इस प्रकास से आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने text को customize कर लेंगे, again मैं इसको copy कर लेता हूं, जोर्जीया, size 24 कर देंगे, is home cold कर देंगे, color इसको हम ready रख लेंगे, उसी प्रकास से आपको इसको रख लेंगे हैं, तो फाइनल पार को मैं adjust कर लेता हूं, जोर्जीया, जीक है, तो प्रकास से मैंने यहाँ पर क्या कर लिया, अपना पूरा penit ready कर लिया है, तो again मैं इसको 14 लख लेता हूँ और इसको मैं black कर देता हूँ तो text का मेरा पूरा part यहाँ पर complete हो चुका है अब मुझे यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर मुझे अपना effort link एड़ करना है तो मैं यहाँ पर जाऊँगा यहाँ से मैं इसके go to action इसको copy कर लूँगा अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा यहाँ पर मैं button इसको choose कर लूँगा यहाँ पर मैं इसको copy and paste कर दूँगा अगेन मैं जाँगे रिश्ट 24 के उपर यहाँ से effort link को copy कर लेंगी copy and paste कर देंगी insert इसको उपर click कर देंगी पुछ इस प्रकास से इसको में आपर adjust करते हैं तो इस प्रकास से हमने यहाँ पर अपना landing page बना लिया है अब आपको अपने landing page को publish कर लेना है तो publish करने के लिए यहाँ पर आना है publish इसको उपकलिक करना है यहाँ पर आपको अपने landing page का web address टालना है फिर आपको यहाँ पराना है, publish इसको अपकलिक करना है यहाँ से आपको अपने landing page को publish करना है final step में आपको Pinterest के उपराना है Pinterest के उपर अपना business account create करना है अगर आपको business account create करना आता है तो बहुत ही अच्छी बात है नहीं तो आपको हमारे channel को पजाना है Pinterest की playlist को देख लेना है उसके माध्यम से आपको business account create करना जाएगा आपको इस वीडियो के देखना है और अपना business account create करना है business account create करने के बाद आपको इसके home page को पराना है और आपको अपनी profile को optimize करना है जैसे कि मैंने यहाँ पर अपनी profile को optimize कर रखा है सेम इसी तरीके से यह अपनी profile को optimize करना है तो सबसे पहले आपको Pinterest के लिए cover photo create करना है और cover photo create करने के लिए आप यहाँ पर use कर सकते हैं Canva का Canva को पर जाना है cover photo create करना है यहाँ पराना है इसके माध्यम से आपको अपनी cover photo को upload करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पराना है edit profile इसको उपकलिक कर देना है अब आपको chat GPT के माध्यम से अपनी niche के according name करेट करना है जैसे कि मैंने यहाँ पर name बना रखा है name को यहाँ पर आपको copy and paste कर देना है Canva के माध्यम से आपको अपने logo करेट करना है जिसको आपको यहाँ पर upload कर देना है chat GPT के माध्यम से आपको अपनी niche के according description करेट करना है जिसको आपको यहाँ पर copy and paste कर देना है अभी हमने landing page करेट किया था उसके link को आपको यहाँ पर copy and paste करना है finally आपको save इसको पकलिक करना है और आपकी Pinterest profile यहाँ पर ready हो जाएगी अब आपको अपनी Pinterest profile के अंदर अपनी pins को upload करना है जैसे कि हमने यहाँ पर 5 pins को upgrade किया है तो हम यहाँ पर 5 पिन को upload करें तो pin को upload करने के लिए आपको यहाँ पराना है 3. इसको पकलिक करना है create pin इसको पकलिक करना है अब आपको यहाँ पर option मिलेगा drag and drop का तो आपको इसको पकलिक करना है और यहाँ से आपको अपनी पहली pin को upload कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर अपना title डाल देना है तो जो हमने pin यहाँ पर create किया है उसी के title को हम यहाँ पर use करने वाले हैं तो हम यहाँ पर कर देना है यहाँ से हम इसके title को copy कर लेंगे सब्सक्राइब कर दिए तो करना है important के अंधर आपको अपनी one को सिव कर देना है एक की अंधर अम यहां पर और देंगे spirituality इसका सामने साज़ाएगा स्कूर मैं इसको कर देंगे उसके बाद आपको यहां पर अपनी पहली पिन को पब्लिश करना है दूसरी पिन को पब्लिश करने के लिए अगेन आपको अपर आना है प्लस इसको पकलिक करना है अब आपको यहां से अपनी दूसरी पिन को चूज कर लेना है अगेन आपको यहां से आपको अपने टैटल को कोपी कर लेना है तो यह इसको मैं यहाँ पर copy and paste कर दूँगा, again आपको यहाँ पर अपने landing page का link के दे देना है, यहाँ से इसको मैं copy करूँगा, इसको मैं copy and paste कर दूँगा, board के अंदर save कर देंगे, suitable tag लगा देंगे, इसको भी एम publish कर देंगे, इसी तरीके से आपको यहाँ पर per day की 5-5 pin create करना है, और अपने Pinterest account के अंदर publish करना है, अगर आप यहाँ पर daily basis की 5 pins publish करेंगे, तो definitely आपका Pinterest account एक मैने में grow कर जाएगा, आपके account के ओपर millions में traffic आएगा, जो definitely आपके landing pages के ओपर जाएगा, landing pages सबके sales page के ओपर जाएगा, आपके product का conversion rate अच्छा है, तो definitely आपका product यहाँ पर sale होग और आप यहाँ पर money make करता है, तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर Pinterest के मात्रम से अपनी एफट परड़को promote करना है, और आपको अपनी एफट sales को निकलवा लेना है, I hope आपको आज का method पसंदा होगा, समझा होगा, और कैसे इसको apply करना है, वो भी आपको सम्मा होगा, अगर आपको आज का method अच्छा लगा है, तो प्लीज चैनल को share बर subscribe करें, और कम सकम इस वीडियो को बढ़ने लाइक्स लेके, तक इसी टैप का awesome content आपको share करें.